Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों फिर से आप लोगों के धमाकेदार वीडियो लेके आया। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि ऐसे क्वेश्चन को कैसे इजीली सॉल्व करते हैं, और दोस्तों इस वीडियो में आपको ऐसे ऐसे लॉजिक सिखाऊंगा जिससे दोस्तों ऐसे क्वेश्चन को आप इजीली सॉल्व कर पाओगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा दोस्तों हर एक चीज सीखने के लिए। और दोस्तों कहना चाहूंगा वीडियो पसंद आए तो लाइक करके एक अच्छा सा कमेंट कर देना, और जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करना जिससे हर एक लोग कुछ नई नई चीज सीख सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। देखिए दोस्तों आपके सामने यहाँ पर दिया हुआ है four three one is to twelve दिया हुआ है, और यहाँ पे three four five question mark दिया है। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा इस ऑप्शन से आपको निकालना होगा। तो यहाँ पर सबसे पहला लॉजिक क्या होगा दोस्तों कि यहाँ पर फोर थ्री वन, तो क्या ऐसा करेंगे जो ट्वेल्व आ जाए। तो एक काम करता हूं मैं, ये तीन नंबर को मैं four plus three plus one में प्लस करता हूं, तो तीनों को प्लस करूंगा मैं तो मुझे यहां पर एट मिलेगा, और मुझे ट्वेल्व लाना है तो एक काम करूंगा एट प्लस फोर करूंगा तो मुझे ट्वेल्व मिल जाएगा। ठीक है, तो यही लॉजिक यहां पर यूज होगा कि नहीं होगा वो चेक करते हैं हम लोग। तो यहां पर देखिए थ्री प्लस फोर प्लस फाइव करूंगा तो थ्री प्लस फोर सेवन, और सेवन प्लस फाइव कितना होगा ट्वेल्व होगा। यहां पर मैंने फोर प्लस किया था, यहां पर फोर प्लस करूंगा तो सिक्सटीन होगा, और सिक्सटीन मेरा रॉन्ग आंसर हो जाएगा क्योंकि ऑप्शन में दिया ही नहीं है। तो कुछ और लॉजिक लगाना होगा, तो लॉजिक लगाने जा रहा हूं, देखिए ध्यान से। यहां पर सबसे पहले यहां पर फोर मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई वन करूंगा मैं, तो फोर थ्री से कितना होगा ट्वेल्व होगा, और ट्वेल्व मल्टीप्लाई वन कितना होगा ट्वेल्व ही होगा। तो एक काम करते हैं यहां पर मल्टीप्लाई करते हैं, तो थ्री मल्टीप्लाई फोर मल्टीप्लाई फाइव करूंगा तो थ्री फोर से कितना होगा ट्वेल्व होगा, और ट्वेल्व फाइव से कितना होगा दोस्तों सिक्सटी होगा। तो आप देखिए ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो गया। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए और एक क्वेश्चन आपके लिए देखिए ये रहा, इसे कैसे सॉल्व करोगे ध्यान दीजिए दोस्तों। यहां पर देखिए ट्वेल्व दिया है, यहां पर सेवन दिया है, और यहां पर आपके सामने सिक्सटीन दिया है। तो क्या करेंगे ऐसा जो इजीली सॉल्व हो जाए। तो एक काम करता हूं मैं, इस ट्वेल्व में अगर मैं माइनस फाइव करता हूं तो सेवन आ जाएगा। ठीक है, ये तो हो गया। यहां पर दोस्तों सिक्सटीन में अगर मैं यहां पर माइनस फाइव दिया तो यहां पर ये माइनस फाइव करूंगा तो मेरे को यहां पर इलेवन मिलना चाहिए, लेकिन ऑप्शन में ये है ही नहीं, तो ये गलत हो जाएगा, पूरा गलत हो जाएगा। कोई और लॉजिक लगाना होगा। तो एक काम करता हूं यहां पर मैं, हाँ ध्यान दोगे तो कि ट्वेल्व इज टू सेवन दिया है, तो ट्वेल्व का मैं यहां पर डिवाइड बाई टू कर देता हूं, मैं आधा कर देता हूं मैं। तो डिवाइड बाई टू करूंगा दोस्तों क्या होगा मेरा सिक्स होगा, क्योंकि टू सिक्स ट्वेल्व होता है और सेवन लाना है मुझे, तो यहां पर प्लस वन करूंगा तो सेवन हो जाएगा। क्लियर हो गया है। अब देखिए यहां पर सिक्सटीन है तो इसका मैं डिवाइड बाई टू करूंगा मैं अगर, तो टू एट या सिक्सटीन, इतना क्लियर। और एट में अगर प्लस वन करूंगा कितना मिलेगा मुझे नाइन मिलेगा। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो गया। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये लॉजिक सीख गए होगे आप, क्योंकि दोस्तों मैं हर एक चीज सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि देखिए एग्जाम के अंदर कुछ भी दिमाग में आएगा कि अगर ऐसा नहीं तो ऐसा करें, तो हर एक चीज सिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि दिमाग आपका कैसे काम करेगा। चलिए आपके सामने देखिए और एक क्वेश्चन शुरू करने से पहले आपसे कुछ बात करना था मुझे।
आप बोर्ड की प्रिपरेशन कर रहे हो, CBSE Class 10 की बात कर रहा हूं मैं, और आपने बहुत से टीचर से यह सुना होगा कि बोर्ड की एग्जाम की तैयारी करने के लिए अगर पिछले 10 साल का पेपर अगर आप कर लो तो आपका बेड़ा पार हो जाएगा। इसीलिए दोस्तों आप लोगों के लिए सैंपल पेपर लेके आया हूं मैं पिछले 10 सालों का, और साथ में दोस्तों टोटली सॉल्व पेपर है, मतलब पिछले 10 साल में जो भी पेपर आए हैं उसका फुल्ली सॉल्यूशन आपको इस बुक में मिल जाएगा। और दोस्तों इंग्लिश, मैथ्स और साइंस, सोशल साइंस सारे सब्जेक्ट्स में इंक्लूडेड हैं। और दोस्तों जो अभी पेपर आया था CBSE, अ, 2022 21 अप्रैल का जो इशू किया गया था वो भी सैंपल पेपर सॉल्व दिया हुआ है इस बुक के अंदर। तो ये बुक मेरे हिसाब से बोर्ड एग्जाम की तैयारी करने के लिए बहुत ही अच्छी बुक है। पसंद आया दोस्तों ये बुक अगर, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, फटाफट जाके परचेज कर लीजिए और अपनी एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे से कीजिए। तो ऑल द बेस्ट। चलिए दोस्तों आपके सामने इसे कैसे सॉल्व करोगे, ध्यान दीजिए। यहां पर यहां पर डी ई दिया है, यहां पर 10 दिया है। तो जब भी अल्फाबेट और नंबर दिया हो तो अल्फाबेट जो होता है उसका नंबर आप याद कर लीजिए। जैसे कि यहां पर डी का नंबर क्या, नंबर क्या होगा अगर अल्फाबेट में देखने जाओगे अगर, तो डी का अल्फाबेट नंबर होता है 4 होता है। तो यहां पर मैंने 4 लिख लिया मैंने, और आई आई यहां पर 5 होता है, ठीक है। यहां पर 10 है, तो एक काम करता हूं, अगर 4 प्लस 5 अगर करूं मैं, अगर 4 प्लस 5 करूंगा तो मुझे 9 मिलेगा, और 9 में अगर मैं प्लस 1 कर दूंगा तो मुझे 10 मिल जाएगा। सबसे पहले ये लॉजिक दिमाग में आएगा। अब दोस्तों यहां पर देखिए एच है, तो एच का अल्फाबेट नंबर क्या होता है, 8 होता है, तो यहां पर मैं 8 लिखूंगा। और आई का अल्फाबेट नंबर क्या होता है दोस्तों, 9 होता है, तो यहां पर 9 लिखा। अगर 8 प्लस 9 करूंगा दोस्तों कितना होगा दोस्तों मेरे लिए 17 मिलेगा, यहां पर 17, यहां पर प्लस 1 किया था तो यहां पर प्लस 1 करूंगा कितना होगा 18। ऑप्शन में 18 बिल्कुल भी नहीं है, मतलब ये आंसर रॉन्ग हो जाएगा। तो हमें कुछ और लॉजिक लगाना होगा। लॉजिक क्या होगा, ध्यान दीजिए यहां पर लॉजिक क्या होगा, आपको सब कुछ बता के जाऊंगा दोस्तों आज आपने। तो ये प्लस, तो लॉजिक फेल हो गया, ये लॉजिक फेल हो गया। तो अब क्या करेंगे, फिर से दोस्तों नंबर लिखने जा रहा हूं। यहां पर डी का नंबर क्या है दोस्तों, डी का नंबर आपका यहां पर 4 होगा और ई का नंबर दोस्तों आपका 5 होगा, लिख दिया मैंने। अब मैंने प्लस किया था पहले, अब मैं मल्टीप्लाई करने जा रहा हूं। तो 4 5 का कितना होगा, 20 होगा, तो यहां पर मैं 20 लिख देता हूं मैं, और मुझे 10 लाना है तो 20 का मैं आधा कर देता हूं, 20 का हाफ कर देता हूं, तो यहां पर 2 10 या 20 हो गया, तो 10 आंसर आ गया। यहां पर दोस्तों एच का अल्फाबेट नंबर 8 है और आई का अल्फाबेट नंबर क्या होगा दोस्तों, 9 होगा, तो यहां पर 9 लिखूंगा, दोनों के बीच में मल्टीप्लाई कर दूंगा मैं, तो 8 9 जा 72 होता है, और 72 में क्या करूंगा, डिवाइड बाय 2 करूंगा, तो 2 3 जा 6 और 2 6 जा 12, 36 आ गया। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो गया। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, इसीलिए दोस्तों मैं ऐसे क्वेश्चन आपके सामने लेके आ रहा हूं जिससे आप समझ जाओ और एग्जाम में कंफ्यूज बिल्कुल ना हो। अब देखिए दोस्तों आपके सामने और एक क्वेश्चन, इसे कैसे सॉल्व करोगे। यहां पर देखिए 95 दिया है, यहां पर 105 दिया है, तो आपको दिमाग में आएगा 95 है तो प्लस 10 कर दूं तो 105 हो गया, लेकिन 89 में प्लस 10 करोगे तो क्या होगा, 99 हो जाएगा, लेकिन 99 ऑप्शन में तो है ही नहीं, कुछ और लॉजिक लगाना होगा। तो एक काम करते हैं, 95 दोस्तों क्या है, 100 के बहुत करीब है। किसके करीब है? 100 के करीब है। तो एक काम करता हूं मैं, अगर 10 का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, 100 होगा, मतलब 100 होगा। तो 100 में क्या किया दोस्तों, माइनस फाइव कर दिया। 100 में क्या किया है, माइनस फाइव कर दिया, तो यहां पर 95 हो गया। और उसी 100 में प्लस फाइव करेंगे तो 105 मिलेगा। इतना क्लियर। अब दोस्तों यहां पर 89 दिया हुआ है, तो 89 कैसे आएगा, तो उसी तरह से दोस्तों यहां पर 10 का स्क्वायर करेंगे, 10 का स्क्वायर होगा तो 100 होगा, और 100 में दोस्तों यहां पर मैं माइनस इलेवन करूंगा तो क्या मिलेगा, 89 मिलेगा। क्या मिलेगा, 89 मिलेगा। और उसी तरह दोस्तों यहां पर 10 का स्क्वायर करूंगा तो 100 होगा, यहां पर माइनस इलेवन किया हूं तो यहां पर दोस्तों क्या करूंगा, माइनस यहां प्लस इलेवन करूंगा तो क्या मिलेगा दोस्तों, मेरे को 111 मिलेगा। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए और एक क्वेश्चन आपके सामने, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसे कैसे सॉल्व करोगे। देखिए दोस्तों 2 और 3 दिया है और यहां पर 25, आपको लगेगा कि 23 में प्लस टू करूंगा तो 25 मिल जाएगा, और यहां पर दोस्तों 36 में क्या करूंगा मैं जिससे मुझे ऑप्शन मिल जाए, तो ये लॉजिक तो सेट नहीं हो रहा है। तो क्या करना होगा मुझे यहां पर, तो ध्यान दीजिए यहां पर 2 3 है, यहां पर 25 है। तो एक काम करता हूं मैं 2 और 3 को मैं प्लस कर लेता हूं, तो 2 प्लस 3 क्या होगा, 5 होगा। मुझे 25 लाना है तो 5 का स्क्वायर करना होगा, तो 5 का स्क्वायर करूंगा तो 25 मिल जाएगा। इतना क्लियर। तो यही लॉजिक मैं यहां पर यूज करता हूं जिससे आंसर मिल जाए। तो यहां पर दोस्तों 36 है तो 3 प्लस 6 करता हूं तो मुझे 9 मिलेगा। यहां पर 5 का स्क्वायर किया था तो यहां पर दोस्तों 9 का स्क्वायर करूंगा तो 81 मिल जाएगा। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो गया। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज इस वीडियो में जो भी मैंने आपको सिखाया आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट करके बताइए, और ये भी बताइए वीडियो कैसा लगा। तो फिर मिलूंगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए, ऐसे ही प्यार देते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज।